नमस्कार दोस्तों मैं सर्विन जांगिड दोस्तों आज इस वीडियो में हम अलजेबरा के बेसिक पर्षन सोल करेंगे जैसे x प्लस 1 अपून x ब्राबर दे रखा है 3 तो x की पावर 6 प्लस 1 अपून x की पावर 6 ब्राबर क्या होगा रूट x प्लस 1 अपून रूट x ब्राबर दे रखा है 4 तो x का q प्लस 1 अपून x q ब्राबर क्या होगा दोस्तों ऐसे पर्षनों को सोल करने के सोट्रिक मा आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तो आए शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों हम कुछ basic formula देखते हैं जिनके सायता से हम ऐसे पर्षनों को सोल करेंगे जैसे x प्लस 1 अपून x ब्राबर दे रखा k और x square प्लस 1 अपून x square ब्राबर क्या होगा दोस्तों जब भी आपसे कोई powers दे रखे हो उसका दो गुना पूचें तो हमें साय स्क्वाइर का formula लगता है यहाँ पर x की घात कितनी है एक और यहाँ पर x की घात कितनी है दो तो इसका अमल आपसे वो square पूच रहा है तो इसमें square का formula लगता है तो हम देखते हैं जैसे यहाँ पर क्या है x प्लस तो a प्लस b का holy square का formula लगेगा और a प्लस b का holy square क्या होता है a square plus b square plus 2ab जब हम a बराबर रखेंगे x b बराबर रखेंगे 1 बटा x तो इसको solve करेंगे तो इसका मान कितना आएगा इसका मान आएगा देखिए इधर आएगा x square plus 1 upon x square plus 2 x into 1 upon x बराबर और k का square क्या हो जाएगा k square इसमें x से x कैंसल हो जाएगा इधर plus का 2 है इधर जाएगे किसका हो जाएगा minus का तो x square plus 1 upon x square बराबर क्या हो गा k square minus 2 तो दोस्तों इसका formula होता है k square minus 2 जब इधर plus दे रखा हो तब यह minus का 2 हो जाएगा क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या हैगा plus 2ab तो यह plus का 2 इधर जाएगा तो आएगा minus का तो इसका formula होगा k square minus 2 लेकिन जब दोस्तों यहाँ पर minus दे रखा हो यहाँ पर minus दे रखा हो x minus 1 upon x बराबर है k तो a minus b का formula लगा दो a minus b का holy square क्या होता है? a square plus b square minus 2ab जब minus दे रखा हो तो minus का formula लगा दो बाकितों सब सेम ही है फरक का पड़ेगा? minus 2ab तो यह minus का 2ab है इधर 2 बचेगा यह दूसरी side में जाएगा तो किसका होजएगा? पलस का तो यहाँ पर क्या जएगा? plus जब यहाँ पर minus हो तब तो plus का 2 आएगा जब यहाँ plus हो तब यहाँ minus का 2 आएगा क्योंकि formula से आप इसको समझ सकते हो अब कुछ example देखते हैं दोस्तों इस पर आदारित जैसे x plus 1 upon x बराबर है 3 तो x square plus 1 upon x square बराबर क्या होगा? यहाँ पर इसकी घाता एक आपसे दो बुनी पूछ रहा है x square तो क्या करेंगे? formula लगा दो इसमें plus दे रखा है तो plus का formula क्या होता? k square minus 2 यहाँ पर k की value क्या है? 3 तो 3 का square उसमें minus कर दें क्या? 2 तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? 7 जैसे x की power 5 plus 1 upon x की power 5 बराबर है? 4 तो x की power 10 plus 1 upon x की power 10 बराबर क्या होगा? यहाँ यहाँ पर powers कितनी है? 5 यहाँ पर क्या? 10 यहाँ दो गुनी पूछ रहा है दो गुनी पूछ रहा है square का formula लगेगा यहाँ पर क्या है? plus तो formula हो जाएगा k square minus 2 k बराबर क्या है? 4 4 का square होता है 16 16 में से 2 minus की बराबर होगे तो आज जाएगा 14 root x plus 1 upon root x बराबर है 5 तो x plus 1 upon x बराबर क्या होगा? दोस्तों यहाँ पर क्या root का मतलब होता है power होती है root का मतलब होता power है आधी और यहाँ पर power क्या है? 1 तो यानि इसके क्या है? 2 गुनिये इसके क्या है? 2 गुनिये यानि square होगा तो इसके बराबर देर रगा 5 तो कितना हो जाएगा? k square minus 2 5 का square 25 और minus का 2 तो हो जाएगा 23 दोस्तों यहाँ पर आपको रटना नहीं है आपको यह याद रखना आपसे 2 गुनिये पूचे power चाही कुछ भी हो power यहाँ पर 5 के जगर 100 देकर 200 पूचे तो square करेंगे 1 देकर 2 पूचे तो square करेंगे 10 देकर 20 पूचे तो square करेंगे अगर 2 गुनिये पूचे रहा तो हमेसा square करेंगे अगला example दोस्तों जैसे x-1 upon x बराबर 3 है अब क्या है minus का दे रखा है तो x square plus 1 upon x square बराबर क्या होगा यह क्या होगा a minus b हो गया तो इसमें क्या आता minus का 2 a b और minus का 2 उदर जाएगा तो क्या होगा plus होगा तो जब minus का दे रखा हो तो formula क्या होता है k square plus 2 मैंने पहले समझा भी दिया है तो वहाँ से समझ में आ गया होगा k बराबर क्या है 3 तो 3 k square होता है 9, 9, 11 है x की power 4 minus 1 upon x की power 4 बराबर क्या है 7 तो x की power 8 plus 1 upon x की power 8 क्या दे रखा है minus का तो minus वाला formula लगाएंगी यहाँ पर है 4 यहाँ पर है 8 याँ दो गुना square का formula लगी दा minus वाला square का formula तो क्या होता है k square plus 2 तो k बराबर 7 7 का square होज़ेगा 49 plus 2 होज़ेगा 51 तो दोस्तों आपको रटना नहीं है पर आपको समझना है कि जब minus दे रखा हो तब तो plus का 2 आएगा जब plus दे रखा हो तब minus का 2 आएगा और यहाँ पर हमेंसा plus ही रहता है क्योंकि a square plus b square हमेंसा positive आता है अब दोस्तों जैसे x plus 1 upon x बराबर k है और हमसे cube पूछे x की power 3 3 plus 1 upon x की power 3 cube का मतलब होता है उसमें cube वाला फूर्मला लगाना है यहाँ पर plus है तो a plus b का whole cube तो a plus b का whole cube होता है a cube plus b cube plus 3ab into a plus b यह होता है a plus b का whole cube इसमें हम value put कर देंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा x cube plus 1 upon x cube plus 3 x into 1 upon x into और a plus b को रख देंगे तो x plus 1 upon x बराबर हो जाएगा k cube अब हमें निकालना x cube plus 1 upon x cube यहाँ पर x x कैंसल हो जाएगा x plus 1 upon x बराबर क्या है k तो यहाँ से अपने इसकी value रख देंगे k इसकी value तो कितना हो गया 3k यह तो cancel हो गया अब यह 3k है इदर जाएगा किसका हो जाएगा minus का यह आपर plus का है यह 3k इदर जाएगा किसका हो जाएगा minus का तो minus का 3k तो वह तरीका होगा दोस्तों इसमें यह plus का दे रख दे रख दो क्या हो जाएगा k cube minus 3k इस formula की साहता से आप इसको समझ सकते हो k cube minus 3k अगर plus दे रख दे रख दो minus का 3k अगर suppose यहाँ पर minus दे रख दो यहाँ पर a minus b का whole cube क्या होता है a minus b का whole cube होता है a cube minus b cube minus 3ab into a minus b यहाँ पर क्या है minus का b cube है तो इसलिए यहाँ पर भी क्या हैगा minus आएगा cube वाले formula में plus में तो यहाँ पर plus आता है minus में यहाँ पर minus आता है लेकिन आगे क्या हैगा plus दे रख दो तो माइनिस का 3K और माइनिस दिरका तो पलस का 3K जैसा हमनी स्क्वार में खेता स्वें वैसा ही है एक दो अक्जामपल देखेंगे तो समझ में आजाएगा दोस्तों बहुत एजी है जैसे X पलस वन अपोन X ब्राबर है 3 तो क्यूब में पूछा है पलस है तो पलस का फूर्मना लगा देंगे पलस वाले में क्या आता है माइनिस आता है पलस वाले में में बैसा माइनिस हैगा K क्यूब माइनस 3K तो K बराबर कितना है 3 का क्यूब कितना होता है 27 माइनस 3 गुना 3 कितना होता है 9 तो जाएगा 18 18 रहा है, x cube plus 1 upon x cube रावरा 5, तो x की पावर 9 plus 1 upon x की पावर 9, 9 का मतलब क्या, इसका 3 गुणा है, 9 का मतलब क्या हो, 3 का 3 गुणा, और 3 गुणा का मतलब होता है, क्या, उसका cube, तो फोर्मुला लगा दो, क्या होजाएगा, k cube minus 3 k, क्योंकि आपर 20 वाला फोर्मुला है, तो 5 का cube 125, minus 3 into 5, तो किना होजाएगा, 15, 125 में इस 15 मानिस करेंगे, तो 110, अगर minus दे रखाओ, x minus 1 upon x बरावर 4, तो x cube minus 1 upon x cube बरावर क्या होगा, इस बार क्या है, minus का फोर्मुला है, तो minus का है, तो minus वाला लगा, तो उसमें क्या है, k cube plus 3 k, आपको बस फोर्मुला याद रखना है, a plus b का whole cube क्या होता है, a minus b का whole cube क्या होता है, उससे आपको समझ में जागा, कहाँ पर minus करना, कहाँ पर plus करना है, तो आपर क्या है, 4, तो 4 का cube हो जाएगा, 64 plus 3 into 4, तो बार रखना होजागा, 76, ये इसका answer हो गया, दोस्तो पहला percent solve करते हैं, x plus 1 upon x बरावर 3, तो x की पावर 6 प्लस 1 upon x की पावर 6 बरावर क्या होगा, दोस्तो फोर्मुले तो हमने सीख लिए, लेकिन अब उसको use कैसे करना है, वो अब सीखेंगे, जैसे हमसे पूछा क्या है, x की पावर 6, ध्यान से समझना दोस्तो, हमारे पास में फोर्मुले हैं 2, एक तो square का एका cube का, हमें निका निकालना क्या है, x की पावर 6, आपको जो भी निकालना है, उस पावर के टुकड़े कर लो, जैसे 6 है, 6 के टुकड़े क्या होंगे, 2 into 3, इसका मतलब हमें क्या करना है, एक बार तो square करना है, एक बार cube करना है, पहले square करो, या cube करो, कोई फ्रक निपड़ता, लेकिन square वा cube दोनों करना पड़ेगा, जैसे मानली जी आपसे पूछे, x की पावर 4, प्लस 1 अपून x की पावर 4, तो 4 का मतलब क्या होता है, 2 into 2, इसका मतलब दो बार square करेंगे, अगर आपसे पूछता है, x की पावर 5, प्लस 1 अपून x की पावर 5, अब 5 है, तो 5 के टुकड़े करो, तो 5 ना तो 2 की table में आता है, 5 ना तो 3 की table में आता है, तो इसको अपन अलग तरिके से solve करेंगे, यह मैं अगले वीडियो में आपको समझाओंगा, अब यह मारे पास में क्या 6, तो 6 के टुकड़े होंगे 2 into 3, तो एक बार तो square कर दो, x प्लस 1 अपून x बराबर 3, तो square कर दो इसका, तो हो जाएगा, x square प्लस 1 अपून x square, बराबर कितना हो जाएगा, k square माइनिस 2, 3, k square 9, 9 मिस माइनिस कर दो, तो हो जाएगा 7, यह मैं आपको समझा दिया है, अब क्या करेंगे, क्या करेंगे, तो यह 6 है, यह क्या है 2, इसका मला आप से क्या पूछ रहा है, cube प 43, साही से लिखते हैं इसको, 3, 4, 3, माइनस 3 इंटू, के बराबर किया है, 7, तो 343 में इसको माइनस करोगी, किस तो जाएगा, 322, बस उन्ही फोर्मुलों को यूज करना है, आपको थोड़ा सा समझना इसमें, कि कैसे कैसे यूज करते हैं, मैंने बता दिया है, फोर्मुल क्यूब, लेगन क्यूब तो किसका निकलेंगे, एकस की पावर 1 का, यहाँ पर एकस की पावर रूट, रूट का मलत होता है, एक बटा दो, यानि आधा, तो पहले इसका क्या करेंगे, तो एकस प्लस वोन अपून एकस बराबर क्या हो जाएगा, इसका स्क्वार करेंगे, तो क्या होता है, चार का स्क्वार 16, और 16 में से माइनस करेंगे 2, तो आज़ाग 14, यह मैंने आपको बता दिया है, क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, क्या करेंगे, एकस प्लस वोन अपून एकस बराबर 14, तो इसका क्यूब करेंगे, तो क्यूब का फूर्मला क्या ह होता है के क्यूब माइनस 3 के के क्यूब माइनस 3 के जब पलेस का दे रखाओ तो के वर आपर क्या 14 तो सबसे पहले 14 का क्यूब माइनस 3 इंटू 14 तो 14 क्यूब कितना होता है चार अजार चान में माइनस 14 को तीन होता है 42 तो इसमें से माइनस करें कितना पचेगा इधर पचेगा 4 इधर पचेगा 5 0 4 तो दोस्तो इस प्रकार से हम ऐसे क्यूशन को बड़ी आसानी से सोल कर सकते हैं दोस्तो अगर आप पर इस ट्रिक पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट किरके जुरू बताना और वीडियो को लाइक करना वीडियो देखने के धन्यवाद थैंक्यूशन